अस्सलाम वालेकुम my dear all friends, I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर थ्री है। पिछले वीडियो में हमने सीखा क्लिप बोर्ड के बारे में और थोड़ा सा हमने फॉन्ट ऑप्शन पढ़ा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक्स रखूँगा, आप वहाँ जाके देख सकते हो वो। आज जो हमारा टॉपिक है वो है Change Case ऑप्शन के बारे में। देखिए Change Case ऑप्शन करता क्या है, अगर आपको टेक्स्ट किसी भी केस में कन्वर्ट करना है तो वो आप कर सकते हो with the help of change case. इस Change Case ऑप्शन में फाइव केसेस निकलते हैं, ठीक है, ये आपको अच्छी तरह से याद रहना चाहिए। इस Change Case में कितने केसेस निकलते हैं, फाइव केसेस। क्या कौन कौन से? एक तो है sentence case, lower case, upper case, capitalise each word and the last one is toggle case. ये ऑप्शन कहाँ पे है? ये सुपरस्क्रिप्ट के बाद वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन, ठीक है, सुपरस्क्रिप्ट के बाद वाला ऑप्शन आता है Change Case. देखिए करता क्या है ये, अगर मैंने ये टेक्स्ट सेलेक्ट किया, मैं चाहता हूं कि मैं इसको किसी केस में कन्वर्ट करूं। चलो पहले हम करते हैं Sentence Case में। मैं गया Change Case पे, वहां पे मैंने Sentence Case पे क्लिक किया। आप खुद देख लीजिए Sentence Case करता क्या है, यह पहला पैराग्राफ का पहला अल्फाबेट कैपिटल करता है, बाकी पूरा पैराग्राफ स्मॉल, पूरा पैराग्राफ स्मॉल। लेकिन जहां पर भी फुल स्टॉप होगा ये वहां पर भी पहला वाला, पहला वाला कैपिटल आ जाएगा, बाकी पैराग्राफ पूरा का पूरा आ जाएगा स्मॉल। ये कौन, कौन सा केस है? Sentence case. इसी तरह लोअर केस क्या करता है, ये सभी वर्ड स्मॉल में लाता है। बहुत आसान है, करना क्या है आपको Change Case ऑप्शन में जाना है, वहां पे आप लोअर केस पे क्लिक करोगे। देखिए हाँ सभी के सभी वर्ड किस में आए, स्मॉल लेटर्स में। अच्छा इसी तरह आप चाहते हो कि सर मुझे ना ये पूरा का पूरा पैराग्राफ कैपिटल में चाहिए, तो कैपिटल में भी आप हर कोई वर्ड कर सकते हो with the help of upper case. यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है Upper Case. जब आप Upper Case पे क्लिक करोगे ये सभी वर्ड आ जाएंगे कैपिटल में। खुद ही देख। अब जो हमारा फोर्थ केस है, फोर्थ केस क्या करता है, ये हर वर्ड का पहला अल्फाबेट कैपिटल में लाता है, बाकी आते हैं स्मॉल। ठीक है, करना क्या है आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और जाना है Change Case ऑप्शन में, वहां पे निकलता है कैपिटलाइज ईच वर्ड। बताइए क्या करता है, पहला अल्फाबेट आता है कैपिटल, बाकी आते हैं स्मॉल। पहला वाला कैपिटल, बाकी आता है small with the help of capitalise each word. And the last one is toggle case. Toggle case क्या करता है, ये वाला पहला आता है स्मॉल, बाकी आते हैं कैपिटल। करना क्या है आपको Change Case ऑप्शन में जाना है, वहां पे लास्ट केस है Toggle Case. इस पे जब आपने क्लिक किया आप खुद देख लीजिए, इंसर्ट का पहला अल्फाबेट आया स्मॉल, बाकी आए कैपिटल। टैब का पहला अल्फाबेट आया स्मॉल, बाकी आए कैपिटल। ये किसके मदद से, Toggle Case के मदद से। अच्छा इसका उल्टा कौन सा है, कैपिटलाइज ईच वर्ड। ये क्या करता है, ये पहला वाला कैपिटल आते हैं, बाकी आते हैं स्मॉल। ठीक है, बहुत आसान है ये ऑप्शन, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे Change Case ऑप्शन बहुत ही ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है Ms Word में। अगर आपको कोई भी टेक्स्ट किसी भी केस में कन्वर्ट करना है तो वो आप कर सकते हो with the help of these five cases.
ठीक है, उसके बाद एक और ऑप्शन निकलता है, ठीक है, यहाँ पे एक और ऑप्शन निकलता है Texthighlight. आप खुद देख लीजिए Texthighlight. अब ये Texthighlight क्या करता है, ये टेक्स्ट को हाईलाइट करता है। ठीक है, जैसे कि आपने अपने कॉपी पे भी टेक्स्ट बहुत बार हाईलाइट किया होगा, हम देखते हैं ना कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है हमारे कॉपी पे, हम वो हाईलाइट करते हैं। इसी तरह अगर आपको टेक्स्ट अपने डॉक्यूमेंट में हाईलाइट करना है तो आप वो कर सकते हो। ठीक है, टेक्स्ट को सिलेक्ट मैंने किया और मैं गया किस ऑप्शन में, Texthighlight कलर। जब आपने इस पर क्लिक किया अब वहां पे डिफरेंट कलर्स आ जाएंगे, आपको जो भी कलर पसंद आ जाएगा आप वो दे सकते हो। ठीक है, चलो ये वाला देते हैं। ठीक है, ये क्या करता है, टेक्स्ट को हाईलाइट करता है। ठीक है, अगर नहीं करना है तो टेक्स्ट को फिर से सिलेक्ट कीजिए आप, वहां पे ही ऑप्शन है नो कलर। ठीक है, उसके बाद एक और ऑप्शन है Font Colour. अगर आपको टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, टेक्स्ट का कलर अगर आपको चेंज करना है अपने डॉक्यूमेंट्स में, वो आप कर सकते हो with the help of font colour, with the help of font colour. ठीक है, इस वक्त टेक्स्ट का कलर ब्लैक है, मैं चाहता हूं कि इसका कलर मैं चेंज करूं। ठीक है, करना क्या है, टेक्स्ट को आपने सिलेक्ट करना है, वो वहां पे जाना है Font Colour ऑप्शन में, वहां पे जो कोई भी कलर आपको पसंद आए तो वो आप कर सकते हो अपने टेक्स्ट को, खुद देख लीजिए आप। ठीक है, चलो मैं यही वाला ब्लू कलर करता हूँ। ठीक है, इतना आया आपको अच्छी तरीके से समझ, मैं उम्मीद करता हूँ, I hope जो भी मैंने आज आपको पढ़ाया आपको अच्छे तरीके से समझ आया होगा।